बहुत सारे बच्चे ना suicide कर लेते हैं, बहुत सारे बच्चे। और जब आप कारण जानेंगे ना तो हैरान हो जाएँगे। क्यों? क्यों suicide उसने किया? नौकरी नहीं मिली, है ना? एक बात बताइए, जिस चीज को आप पाना चाह रहे हो, बहुत ऐसे लोग हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं ना, लोग उसे छोड़ना भी पसंद करते हैं और छोड़ते भी है, छोड़ भी रहे हैं। job कर रहे हैं या job किए एक महीना दो महीना, अच्छा नहीं लगा, रिजाइन कर दिए। फिर तुम job के लिए तैयारी जो कर रहे हो और job तुम्हें नहीं लगा तो फिर अपने आप को suicide कर लेते हो। जो छोड़ रहे हैं, जो नौकरी मिलने पर नौकरी को छोड़ रहे हैं, उनकी संख्या भी बहुत है। शायद वो इसलिए ना कि उन्हें गुलामी नहीं करना है, वो यही सोचते हैं मुझे गुलाम नहीं बनना है। फिर आप एक गुलामी वाला कार्य करके खुशी लाना चाहती हो ना, मुझे पता है कि आप गुलाम बन जाओगे तो बहुत कुछ तुम्हें मिल जाएगा, लेकिन सबकी एक सोच और समझ होती है, मुझे नहीं करना है गुलामी, मुझे नहीं बहुत पैसे चाहिए, मुझे कम पैसे ही चाहिए, है ना, लेकिन मुझे गुलामी नहीं करना है। और ऐसे बहुत सारे ऐसे लोग हैं यार जो नौकरी पा करके भी ना छोड़ देते हैं। कम पैसा ही कमाएँगे, नहीं चाहिए पचास हजार एक लाख मंथली, हम दस हजार महीना ही कमाएँगे, खुशी से रहेंगे, परिवार के साथ रहेंगे, अपने घर में रहेंगे ना। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो गुलामी नहीं करना पसंद करते हैं। तो फिर जो suicide कर रहे हैं उनसे सीखो यार। ठीक है, आप job के लिए तैयारी कर रहे हो, करो, पर ना मिले आपको job तो फिर suicide क्यों करते हो? उन लोगों से सीखो ना जो job लेने के बाद job को छोड़ भी देते हैं और job तो करना भी नहीं चाहते, अपना काम करना चाहते हैं, खुद का बिजनेस, खुद का काम। अरे कम पैसा ही कमाएँगे लेकिन खुद का काम करेंगे, आपकी गुलामी नहीं चाहिए मुझे, मुझे सलाम नहीं करना है, मुझे दूसरे के अंडर में नहीं रहना है। शायद उन्हें पसंद नहीं है, ये आपकी पसंद है। शायद आपकी जैसी सोच होती है ना वैसा ही आप काम करते हैं और वैसा ही आप माहौल बना लेते हैं। आप अगर गिड़गिड़ाने वाले हैं तो हर जगह गिड़गिड़ाने गिड़गिड़ाएँगे ही। आप अगर हमेशा अपनी एक अलग पहचान में रहे हैं, जिस रूप में आप रहते हैं, नहीं मैं झुकने वालों में से नहीं हूं, मैं डरने वालों में से नहीं हूं, तो कहीं भी आप जाएँगे नहीं झुकेंगे, नहीं डरेंगे। मुझे गुलामी करना पसंद नहीं, तो कहीं भी आप जाएँ, कोई भी काम करें, आप गुलामी नहीं करेंगे। तो फिर suicide करने की क्या जरूरत है यार? तुम जो सोचते हो ना, उस सोच को बदल लो, क्योंकि सब कुछ तुम्हारे सोच से ही मिलता है ना। खुशी मिल रहा है, जो कुछ मिल रहा है ना, सब सोच से मिल रहा है। बहुत कीमती होता है ये लाइफ, और आप स्वस्थ मनुष्य हो, आपके पास सुंदर शरीर है ना। बहुत सारे ऐसे लोग हैं यार जिनका पैर नहीं है, हाथ नहीं है, आंख नहीं है, आपके पास तो सब कुछ है यार। एक जगह हारने से क्या होगा? अपने जीवन को खत्म कर रहे हो, इतनी कीमती को भगवान ने बनाया है। अरे यार, सफलता ही सफलता की कुंजी होती है। किसने कहा कि तुम इस क्षेत्र में सफल हो जाओगे, दूसरे क्षेत्र में आप सफल हो सकते हो। हो सकता है उससे ज्यादा, उससे अच्छा काम करो, भले ही पैसा आप कम कमाओ, लेकिन जीवन में खुशहाल हो सकता है। तो ये मायने नहीं रखता है कि जीवन में आप कितने पैसे कमा रहे हो। मैं खुशी से कम पैसे ही कमा कर रह रहा हूं, उसमें खुशी है ना। परिवार के साथ हूं, लोगों के साथ हूं, खुशी के साथ हूं, तो फिर पैसे की क्या जरूरत, बहुत ज्यादा पैसे की क्या जरूरत। हाँ? तो ये जो लोग सोच लेते हैं कि जिंदगी में नौकरी ही सब कुछ है यार, ऐसा नहीं है। नौकरी एक जीवन जीने का एक मार्ग है, पैसा कमाने का एक मार्ग है, लेकिन उससे ज्यादा भी कहीं बहुत लोग ऐसे मानते हैं कि ये तो गुलामी है। आठ आठ घंटा, बारह बारह घंटा ड्यूटी करोगे यार, तो समझ में आ जाता है। जो लोग करते हैं वो है ना, परिवार से दूर रहना सब कुछ। मैं मानता हूं कि पैसे आने पर सब कुछ अच्छा लगने लगता है, लेकिन वो जो चीज जिस राह से गुजर रहे हैं ना, वो मुश्किल राह होता है, वो अच्छा नहीं होता है, मुझे पता है। लेकिन पैसे की वजह से वो काम अच्छा लगने लगता है, दिल को, मन को दुख होता है, लेकिन पैसे की वजह से हम खुश रहना सीख लेते हैं। तो कहीं ना कहीं तो अपने आप को हम बांध रहे हैं ना दोस्त। जो लोग suicide कर लेते हैं उनसे मेरी यही विनती है कि अपने आप को समझा ले, जगा ले, उन लोगों से सीख ले जो लोग नौकरी को छोड़ देते हैं। अरे नौकर बनाना सीखो यार, बनाओ, क्यों बनना चाह रहे हो, बनाओ नौकर, करो ना बिजनेस करो, काम करो। अगर सफल नहीं हुए तो बहुत सारे काम हैं, बाकी आपकी इच्छा। आपको अगर गुलामी करने में अच्छी लगती है तो करो, जिस चीज में खुशी है करो, पर असलियत को तो जानो। मुझे नहीं करने का शौक है, किसी को नहीं करने का शौक है, नहीं करेगा वो। किसी को करने का शौक है, मुझे गुलामी करना है, करो, उसको उसी में खुशी है। किसी को गुलामी करना नहीं आता है, वो पैसा कमाए या ना कमाए, कम कमाए, सबकी अपनी मर्जी, उससे सीखो यार। क्यों अपनी कीमती शरीर को जिसे भगवान ने बनाया है वो ऐसे ही खत्म कर देते हो? और ऐसे भी समझ लो, जो लोग suicide करते हैं वो मानसिक बीमारी से ग्रस्त होते हैं, है ना। तो कहने का मतलब है कि अपने आप को स्वस्थ हो जाओ। कोई भी गलत कदम उठा रहे हो, कोई भी गलत कार्य कर रहे हो ना, तो तुम स्वस्थ नहीं हो। जब तक तुम स्वस्थ रहोगे तब तक तुम सही कार्य करोगे और हमेशा खुशहाल रहोगे।